नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए कंप्लीट lucent GK का निचोड़ करके 5000 नए प्रश्नों का संग्रह लेकर आए, जिसमें आज आपको हम पार्ट नंबर एक करवाने वाले हैं, जो आने वाले हर एग्जाम जैसे railway NTPC, group D, S S C G L, C P O, M T S, C S L, D R D O M T S, Delhi police, state police, clerk, patwari, ग्राम सेवक, यूपी पुलिस, यूपी लेखपाल, राजस्थान पुलिस पटवार, C TET, S TET, R TET, MP TET, UP TET या कोई फोर्स का एग्जाम है जहां पर जीके एग्जाम में आते सभी एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चन बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर, ताकि जो भी आपके डाउट हैं साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। तो फ्रेंड्स याद रखना, एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पांच सेकंड का वक्त मिलेगा, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो फ्रेंड्स चलिएगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए मेरा पहला क्वेश्चन है, विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी कौन सा है? तो जल्दी से आप लोग आंसर देंगे, बताएंगे विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मृत ज्वालामुखी कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये है एकांकागुआ। कौन सा है? एकांकागुआ है, याद रखना आप लोग। डी रहेगा यहाँ पर राइट आंसर एकांकागुआ। फ्रेंड्स ये अर्जेंटीना में, कहाँ है? अर्जेंटीना में, ठीक है, अर्जेंटीना में है, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? जल्दी से आंसर देंगे आप लोग, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? जल्दी से आंसर देंगे। बिल्कुल फ्रेंड्स, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर द्वीप। कौन सा है? मेडागास्कर द्वीप है हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप। सी हो जाएगा राइट आंसर, मेडागास्कर द्वीप। देखिए नेक्स्ट है, कांग्रेसी बनो का जो नारा है किसने दिया था? कांग्रेसी बनो का नारा किसने दिया था? तो फ्रेंड्स ये दिया था बदरुद्दीन तैयब जी ने। तो डी रहेगा बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर, बदरुद्दीन तैयब जी ने दिया था कांग्रेसी बनो का नारा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, देखिए क्वेश्चन दिया है कि स्वतंत्र बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ था? जल्दी से आंसर देंगे, बताएंगे आप लोग, स्वतंत्र बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ? तो फ्रेंड्स ये हुआ था 1971 में, 1971 में। कब हुआ था? 1971 में हुआ था। तो डी रहेगा जी राइट आंसर यहाँ पे 1971, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? जल्दी से बताएंगे, पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो फ्रेंड्स पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर है कराची। कौन से? कराची है पाकिस्तान का सबसे बड़ा नगर। तो बी हो जाएगा जी राइट आंसर कराची, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, श्रीलंका की पुरानी राजधानी कहाँ थी? जल्दी से बताएंगे जी आप लोग, श्रीलंका की पुरानी राजधानी कहाँ थी? कैंडी में थी। तो ए हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर कैंडी, ठीक है। श्रीलंका की पुरानी राजधानी कहाँ थी? कैंडी में थी। ये रहेगा राइट आंसर कैंडी, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, चीन में नया संविधान कब लागू हुआ? चीन में नया संविधान कब लागू हुआ? कब लागू हुआ था? तो आप लोग याद रखना उन्नीस सौ चौवन में लागू हुआ था। 1954 में चीन में नया संविधान लागू हुआ था, ठीक है। बी रहेगा यहाँ पर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि विश्व में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? जल्दी से आंसर देंगे, विश्व में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये जापान है। कौन है? जापान है विश्व में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश। कौन है फ्रेंड्स? जापान है। कौन है? जापान है विश्व में सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश। ये रहेगा राइट आंसर जापान। अच्छे से याद रखना आप लोग। नेक्स्ट है, इंडोनेशिया पुर्तगालियों के अधिकार से कब मुक्त हुआ था? इंडोनेशिया पुर्तगालियों के अधिकार से कब मुक्त हुआ था? कब मुक्त हुआ था? कब हुआ था मुक्त? याद रखना आप लोग 1945 में, 1945 में इंडोनेशिया पुर्तगालियों के अधिकार से मुक्त हुआ था, ठीक है ना। सी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, रेल यात्री बीमा योजना को कब लागू किया गया? रेल यात्री, रेल यात्री बीमा योजना को कब लागू किया गया? कब लागू किया गया? तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ चौरानवे में लागू किया गया था रेल यात्री बीमा योजना को। तो डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर 1994, उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है। आगे बढ़ेगा देखिए नेक्स्ट, उद्योगों की जननी किस ऊर्जा स्रोत को कहा जाता है? उद्योगों की जननी किस ऊर्जा स्रोत को कहा जाता है? तो फ्रेंड्स ये कोयला को कहा जाता है। किसको? कोयला को उद्योगों की जननी कहा जाता है। तो डी रहेगा राइट आंसर। आगे बढ़ेगा देखिए, भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम की खोज कब हुई थी? सर्वप्रथम पेट्रोलियम की खोज कब हुई थी भारत में? 1860 में, 1860 में हुई थी, ठीक है। तो ये हो जाएगा right answer. Next, Bombay high क्षेत्र में तेल की खोज कब की गई थी? बम्बई हाई क्षेत्र में तेल की खोज कब की गई थी? कब की गई थी? 1976 में, उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी, ठीक है ना। याद रखना बम्बई हाई क्षेत्र में तेल की खोज। डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, निकेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? निकेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये रूस है। कौन सा है? रूस है निकेल का सबसे बड़ा उत्पादक देश। तो सी होगा राइट आंसर रूस, ठीक है। नेक्स्ट, भारत का चौथा परमाणु बिजली घर नरोरा किस राज्य में स्थित है? भारत का चौथा परमाणु बिजली घर नरोरा किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। तो बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर उत्तर प्रदेश। किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में है। तो बी रहेगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। आगे चलेगा देखिए नेक्स्ट, देश में सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? देश में सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये मध्य प्रदेश में। किसे? मध्य प्रदेश में है। तो डी रहेगा राइट आंसर मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट दिवस किस दिन मनाया जाता है? माउंट एवरेस्ट दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स ये मनाया जाता है ट्वेंटी नाइन्थ मई को। तो बी रहेगा राइट आंसर। याद रखना माउंट एवरेस्ट दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस मई को मनाया जाता है। बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, पृथ्वी की अपनी कक्ष गति क्या है? पृथ्वी की अपनी कक्ष गति क्या है? तो ये पश्चिम से पूर्व में। तो डी होगा राइट आंसर, पश्चिम से पूर्व में, याद रखना, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, चीन का द्वार खोलने का श्रेय किसको जाता है? चीन का द्वार खोलने का श्रेय किसको जाता है? तो फ्रेंड्स चीन का द्वार खोलने का श्रेय जाता है ब्रिटेन को। किसको जाता है? ब्रिटेन को जाता है, ठीक है। तो डी रहेगा यहाँ राइट आंसर ब्रिटेन। अगला क्वेश्चन देखिए, कुमार गुप्त किसका उपासक था? कुमार गुप्त किसका उपासक था? बताएंगे जल्दी से, कुमार गुप्त किसका उपासक था? किसका उपासक था? कार्तिकेय का। तो सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर कार्तिकेय। याद रखना कुमार गुप्त किसका उपासक था? कार्तिकेय का उपासक था। सी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर कार्तिकेय, ठीक है। देखिएगा नेक्स्ट, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या कहलाती है? दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? रैंड कहलाती है दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा। ये हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, कानून की आत्मा किसकी कृति है? कानून की आत्मा किसकी कृति है? तो फ्रेंड्स ये मोंटेस्क्यू की है। ये हो जाएगा राइट आंसर मोंटेस्क्यू। कानून की आत्मा किसकी कृति है? मोंटेस्क्यू की है। ये रहेगा राइट आंसर मोंटेस्क्यू। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? अगर आपने अभी तक, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आ जाएं और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा ले, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1993 में। तो डी होगा राइट आंसर यहाँ पर 1993। देखिए नेक्स्ट, भारत आने वाला प्रथम रूसी प्रधानमंत्री कौन था? भारत आने वाला प्रथम रूसी प्रधानमंत्री कौन था? फ्रेंड्स था कौन था? बुल्गानिन। तो सी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर बुल्गानिन, याद रखना। देखिए नेक्स्ट, कृष्ण क्रांति का संबंध किससे है? बताएंगे जल्दी से आप लोग। कृष्ण क्रांति का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स ये खनिज तेल उत्पादन से है। सी होगा राइट आंसर खनिज तेल उत्पादन। देखिए नेक्स्ट, भविष्य की धातु किसको कहा जाता है? भविष्य की धातु किसको कहा जाता है? तो भविष्य की धातु कहते हैं टाइटेनियम को। किसको कहा जाता है? टाइटेनियम को कहा जाता है भविष्य की धातु। डी रहेगा राइट आंसर टाइटेनियम। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, कालीकट का नया नाम क्या है? कालीकट का नया नाम क्या है? तो फिर कालीकट का नया नाम है कोझिकोड। कौन सा है? कोझिकोड है कालीकट का नया नाम। ए होगा राइट आंसर कोझिकोड। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, अशोक की माता का नाम क्या था? अशोक की माता का नाम क्या था? तो फ्रेंड्स अशोक की माता का नाम था सुभद्रांगी। क्या था? सुभद्रांगी। तो बी रहेगा राइट आंसर सुभद्रांगी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, देखिए इस क्वेश्चन में यहाँ दिया कि सुभाष चंद्र बोस ने स्वाधीन भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना कब की थी? स्वाधीन भारत की अंतरिम सरकार की स्थापना की थी 1943 में, 1943 में की थी। तो फ्रेंड्स सी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, रोस सागर किस महाद्वीप में स्थित है? रोस सागर किस महाद्वीप में स्थित है? किस महाद्वीप में है? अंटार्कटिका में है। तो डी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर अंटार्कटिका। आगे बढ़ेगा, देखिए दूसरे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? दूसरे वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? के संथानम थे, के संथानम। ठीक है, तो बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? योजना आयोग की स्थापना कब की गई थी? 15 मार्च 1950 में की गई थी योजना आयोग की स्थापना। बी रहेगा राइट आंसर 15 मार्च 1950। नेक्स्ट, लेजर का आविष्कार किसने किया था? लेजर का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स ये क्या था? टी एच मेनन ने। टी एच मेनन ने किया था लेजर का आविष्कार। ए रहेगा right answer T H Menon. ठीक है, नेक्स्ट है, गैस का दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? गैस का दाब मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसका? मैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। सी रहेगा राइट आंसर मैनोमीटर। देखिए नेक्स्ट, विजय घाट का संबंध किससे है? बताएंगे जल्दी से, विजय घाट का संबंध किससे है? तो लाल बहादुर शास्त्री से है विजय घाट का संबंध। बी रहेगा राइट आंसर लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, न्यू वंडर्स स्टेडियम किस देश में स्थित है? न्यू वंडर्स स्टेडियम किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स दक्षिण अफ्रीका में। कहाँ? दक्षिण अफ्रीका में है। तो डी होगा राइट आंसर दक्षिण अफ्रीका। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कोझिकोड बंदरगाह किस राज्य में है? कोझिकोड बंदरगाह किस राज्य में है? तो फ्रेंड्स ये केरल में। कहाँ? केरल में है कोझिकोड बंदरगाह। तो सी रहेगा राइट आंसर केरल। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, शांति पुरुष के रूप में कौन विख्यात है? शांति पुरुष के रूप में कौन विख्यात है? कौन विख्यात है? तो फ्रेंड्स लाल बहादुर शास्त्री विख्यात है शांति पुरुष के रूप में। तो बी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, तटरक्षक दिवस किस दिन मनाया जाता है? तटरक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो आप लोग याद रखना, तटरक्षक दिवस मनाया जाता है एक फरवरी को। एक फरवरी को तटरक्षक दिवस मनाया जाता है। डी हो जाएगा राइट आंसर एक फरवरी। अगला क्वेश्चन है कि बद्रीनाथ किस नदी के किनारे स्थित है? जल्दी से बताएंगे आप लोग, बद्रीनाथ, बद्रीनाथ किस नदी के किनारे स्थित है? किसके किनारे पर बद्रीनाथ? तो फ्रेंड्स ये है अलकनंदा के किनारे पर। ये हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर अलकनंदा। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, डेनमार्क देश के संसद का नाम क्या है? डेनमार्क देश के संसद का नाम है फोल्केटिंग। क्या नाम? फोल्केटिंग है। तो डी हो जाएगा राइट आंसर फोल्केटिंग। अगला क्वेश्चन देखिए, ज्वालामुखी मंदिर किस राज्य में स्थित है? ज्वालामुखी मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश में। किसमें? हिमाचल प्रदेश में है ज्वालामुखी मंदिर। ठीक है, तो ए रहेगा राइट आंसर हिमाचल प्रदेश। आगे बढ़ेगा, देखिए चलिए, डूबते सूर्य का देश किसको कहा जाता है? डूबते सूर्य का देश किसको कहा जाता है? ब्रिटेन को कहा जाता है। डूबते सूर्य का देश किसको कहा जाता है? ब्रिटेन को। बी रहेगा जी राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, संगमरमर की भूमि किसको कहा जाता है? संगमरमर की भूमि किसको कहा जाता है? इटली को कहा जाता है संगमरमर की भूमि। सी हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ राइट आंसर इटली। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, दक्षिण का कश्मीर किसको कहा जाता है? बताएंगे जल्दी से, दक्षिण का कश्मीर किसको कहा जाता है? किसको कहा जाता है? केरल को दक्षिण का कश्मीर कहते हैं। केरल को दक्षिण का कश्मीर कहते हैं। ए रहेगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट देखिएगा, चलिए, नेचुरल history पुस्तक के लेखक कौन है? नेचुरल history पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड्स ये प्लिनी है। सी होगा राइट आंसर प्लिनी। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, लोक नृत्य कुटियम का संबंध किस राज्य से है? लोक नृत्य कुटियम का संबंध किस राज्य से है? तो फ्रेंड्स ये केरल से है। डी होगा राइट आंसर केरल। नेक्स्ट है, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो फ्रेंड्स 27 अगस्त 1947 को हुई थी पीटीआई की स्थापना। तो डी रहे जी फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर यहाँ पर 27 अगस्त 1947। नेक्स्ट है, सीमेंट उद्योग में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? सीमेंट उद्योग में भारत का अग्रणी राज्य कौन सा है? तो फ्रेंड्स ये राजस्थान है। ए रहेगा राइट आंसर राजस्थान। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, चाचरी कहाँ का मुख्य लोक नृत्य है? चाचरी कहाँ का मुख्य लोक नृत्य कहाँ का है? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश का है। तो बी रहेगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट्स अगली क्लास में क्लियर किए जाएंगे। और जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे, ठीक है। तो चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।